नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। दुनिया भर में अलग-अलग हिस्सों में तनाव लगातार बरकरार है। कुछ नए तनाव हैं जिनकी कहानी बहुत पुरानी है। इन तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। प्रबीर, जिस तरह से फ़िलिस्तीन में हिंसा का नया दौर शुरू हुआ है, जिस तरह से जो क्लैश हुआ है, Israel ने हमला किया है, वह भी ऐसे समय जिस समय वो पवित्र महीना चल रहा है, रमज़ान है, पासओवर है, ईस्टर का पूरा का पूरा माहौल था, वहां पर हमला होना, मस्जिद को निशाना बनाया जाना, दरअसल ये जो हमला है इसे किस तरह से देखा जाना चाहिए?
देखिए, ये एक दोनों धर्मों के लिए एक पवित्र स्थान माना जाता है जहाँ पर ये हमला हुए हैं और जहाँ पर करीब डेढ़ सौ पौने दो सौ लोग घायल भी हुए हैं। तो ये हर साल यहाँ तनाव होता है कि वहाँ पर एक Wailing Wall है जहाँ पर जूविश धर्म जो विश्वास करते हैं वहाँ आते हैं, वो उनकी प्रेयर्स करते हैं। वो कहते हैं कि ये हमारा पुराना यहाँ पर मंदिर था जो गिरा दिया गया है, सिर्फ इसका वॉल ही अवशेष बचा है। इसको लेके बहुत बड़े दंगे भी हुए हैं, यहाँ पर लोग आके हमला किया है फ़िलिस्तीनियों पे, लोगों को मारा है। ये भी पुरानी घटना यहाँ पर है। तो एक विवादित जगह इसलिए है कि यहूदियों का कहना है कि यहाँ मुसलमानों ने जो मस्जिद वगैरह बनाया है वो एक्चुअली गिरा के एक तीसरी यहाँ पर मंदिर कायम करना चाहिए। दो मंदिर यहाँ पर पहले थे यहूदियों की जो गिरा दिया गया था रोमन्स द्वारा और किसी के द्वारा, उसके हमें तीसरी यहाँ पर मंदिर वहाँ बनाना है।
और ये मस्जिद भी काफ़ी और ये पूरा इलाका भी उनके लिए काफ़ी पवित्र माना जाता है।
मैं इसमें हाँ इस पे आ रहा हूँ कि यहाँ पर मोहम्मद की यहाँ पर
बताते हैं कि यहीं से उनके बारे में जो कहा जाता है कि यहीं से वो हेवन में जन्नत की तरफ गए थे, ये एक मिथ है।
हाँ उनका उनका मौत कहते हैं इस जगह पे हुई थी, इसीलिए वहाँ मुसलमान कम्युनिटी के लिए एक बहुत बड़ा पवित्र स्थान है। Dome of Rock, वहाँ पर एक मंदिर है, वहाँ पर मस्जिद और एक है जहाँ पर ये उनके लिए बहुत ही पवित्र स्थान है। तीसरा उनका मदीना मक्का के बाद ये जो है इसका नंबर आता है उनके holy places में, Dome of rock जो है, क्योंकि वहाँ से मोहम्मद का देहांत वहीं से हुआ था, ये लोग मानते मानते हैं।
Dome of rock.
और इसीलिए वहाँ करीब एक दो स्क्वायर किलोमीटर है जो उन उनके कब्ज़े में था, जॉर्डन के कब उनकी गार्डियंस माना जाता है इस स्थान की, जो पैंसठ की जंग के बाद कहा गया था इसका देखभाल जॉर्डन करेगा क्योंकि मॉस्क है यहाँ पर, और पूरे दुनिया की मुसलमानों के लिए एक बहुत बड़ा तीर्थ स्थल है कह सकते हैं, जहाँ पर वो लोग आते हैं और दर्शन करते हैं। तो इसीलिए ये एक विवादित जगह भी है और इसमें एग्जिस्टिंग मुस्लिम पिलग्रिमेज भी बहुत बड़े पैमाने पे ये है, क्योंकि जूस का ये कहना है कि हमारा मंदिर पहले था, हमारा Wailing Wall जो है वो उसका विशेष है, जहाँ पर हम पासओवर में ख़ास तौर से यहाँ आके वो ऑब्जर्व करते हैं। तो यहाँ पर क्लैश के संभावना संभावना इसीलिए बनता है कि यहूदियों के लिए वहाँ पर मॉस्क के अंदर प्रवेश करके वहाँ पर जो कहेंगे उसकी बाउंड्री है उसके अंदर जा सकते हैं, पर वहाँ पर रिलीजियस कुछ चीज़ें कर नहीं सकते, पर जा सकते हैं, इजाज़त है। तो ये हर बार जाके वहाँ पर रिलीजियस प्रैक्टिस करना चाहते हैं और इससे क्लैश उत्पत्ति करने की कोशिश करते हैं। और ये एग्रेसिव एक सेक्शन है जो चाहता है कि यहाँ पर क्लैश हो, और क्लैश होने के बाद वहाँ पर इजरायली जो फोर्सेस है वो तैनात रहते हैं, वहाँ आए, वहाँ पर डंडा बरसाएं, वहाँ पर टीयर गैस फेंके और लोगों को इस बार भी हुआ।
जो इस बार भी हुआ।
यही क्लैशेस एक सेक्शन ऑफ यहूदी चाहते हैं और इसीलिए पिछले बार इसको लेके जंग भी हुआ था, क्योंकि आपको याद होगा इन क्लैशेस के बाद उस वहाँ पर जो है मिसाइल्स कुछ रॉकेट छोड़े गए थे गाज़ा पे, गाज़ा के इस पर बाद में जंग भी हुआ था। जेरूसलम में कुछ जगहों को कब्जा करना, वहाँ से फ़िलिस्तीनियों को निकाल देना, एक जेरूसलम पे चल रहा था, और ये मॉस्क लेके मॉस्क के अंदर घुस के वहाँ पर तनाव तनाव पैदा करना और वहाँ से पथराव और टीयर गैस और ये सब अटैक्स होना, इसके लिए पिछले बार गाज़ा पे जंग भी हुआ था। तो ये जो चीज़ें हर साल जो उग्रपंथी हैं जूज़ में, इनका कोशिश रहता है इन इस महीने में वहाँ पर क्लैश की सृष्टि किया जाए, और यही चीज़ इस बार भी हुआ, बड़े पैमाने पर हुआ है। तो ये इसकी इतिहास है, पर इसका उद्देश्य ये है कि जेरूसलम से फ़िलिस्तीनियों को धीरे धीरे हटा दिया जाए, और वहाँ पर लंबा इनका इरादा यही है कि मस्जिद गिरा के वहाँ पर जूइश टेंपल कायम किया जाए।
काफी कुछ बाबरी मस्जिद जैसा।
हाँ, पर सवाल है कि बाबरी मस्जिद अगर देखें, मस्जिदों में बहुत इतना अहमियत नहीं था, पर यहाँ पर ये तीसरा इम्पॉर्टेंट वर्शिप का प्लेस है मुसलमानों के लिए, Al-Aqsa मस्जिद।
अलास्का मस्जिद।
तो ये मामूली बात नहीं है कि मुसलमानों का संख्या दुनिया में कम नहीं है, तो उनकी एक तीसरी पवित्र स्थान को अगर इस तरह से गिरा देना, तो ये तो कोशिश किया जाए तो ये तो बहुत बड़ा बड़े पैमाने पे इसका असर पड़ेगा। तो मैं नहीं समझता Israel भी इस पे हिम्मत करेगा। बड़ा इलाका है, छोटा इलाका नहीं है। एक छोटा सा मस्जिद जो बाबरी मस्जिद था वो नहीं है, यहाँ पर भव्य स्ट्रक्चर्स है, यहाँ पे बड़ा जगह अभी भी मुसलमानों की कंट्रोल पे है, जॉर्डन उसकी देखभाल करता है, they are suppose to be the custodians of the Al-Aqsa mosque. तो मामूली चीज़ नहीं है वेस्ट एशिया के लिए और दुनिया के मुसलमानों के लिए। तो मैं नहीं समझता हूँ Israel हिम्मत करेगा इसको करने, पर कुछ लोग हैं जो करना चाहते हैं और उसको श्रेय उसको शायद जो है इजरायली स्टेट देता दे दी इस बात।
इजरायली सेना दे रही है, जो इस बार भी दिखाई दे रहा है। तो लगता है कि ये जो Israel के जो डिज़ाइन है फ़िलिस्तीन को लेकर, वह जो बीच बीच में हमला करना और निशाने पे लेना, उसी कड़ी में ये जो हाल का ये घटनाक्रम है इसे देखा जा सकता है।
पर इसका इंटरनेशनल इम्पैक्ट बहुत बड़ा पड़ता है हर बार। Israel जो अब कोशिश कर रहा है कि वो कुछ संबंध बना ले सऊदी अरबिया से, बना चुका है, अभी आपकी एमिरेट्स के साथ, एमिरातियों के साथ बना चुका है, जॉर्डन के साथ बना चुका है, और भी कुछ मुल्कों के साथ बना रहा बना बना रहा है।
जी,
तो उनको लगता है कि वेस्ट एशिया में नॉर्मलाइज कर लेंगे फ़िलिस्तीनियों को दबा के, पर किनारे करके।
किनारे करके।
पर इस तरह की जब घटनाएं होती है तो यूनाइट कर देता बड़े पैमाने में मुसलमान मुल्कों को, क्योंकि ये बर्दाश्त कोई नहीं कर पाएगा, चाहे प्राइवेटली कुछ भी कहे, पब्लिकली तो उनकी जनता बर्दाश्त नहीं करेगी। सबको इसको मानना पड़ेगा कि यहाँ पर हाथ अगर Israel ने लगाया तो इसका नतीजा बुरा होगा वेस्ट एशिया में।
आ, इसी के साथ साथ आपसे जानना चाहेंगे कि जो पूरा का पूरा युद्ध चल रहा है, यूक्रेन, रूस, NATO, आ, सारा जो घटनाक्रम है, Mariupol पर जिस तरह से एक निशाने पे लिया, कब्जा करने की बात है, आ, ये सारी जो घटनाक्रम है जो तेजी से बढ़ रहा है और दिखा रहा है, खुद यूक्रेन भी मान रहा है कि वहां पर उसका कब्जा पीछे हट गया है, रूस का कब्जा वहां पर बन गया है, तो ये जो चीजें हैं ये किस तरफ जा रही हैं?
देखिए, हमने पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि Mariupol रूस के निशाने में इसलिए है कि वहाँ एज़ोव बटालियन, जो कि एक फैशिस्ट ताकत है, वो उसका गढ़ है। और donbass रीजन में, Mariupol उसी रीजन में आता है, आपका डोनेट्स्क और लुगांस्क रीजन को मिलके जो donbass रीजन है, उसमें वहाँ पर Mariupol को कब्जा किया था एज़ोव बटालियन ने। donbass के रीजन के जो लोग थे जो अपना आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, उनको पीछे करके इन्होंने कब्जा किया था। यूक्रेन आर्मी उसमें सेकंड फिडल जो कहते हैं, दूसरा स्थान पे थे, पहला उसमें कब्जा करने पे एज़ोव बटालियन था, जो कि इस पर कोई दो राय नहीं है, जो स्टीफन बंदेरा को हीरो मानता है, जो कि बड़े पैमाने पे यहूदियों को, पोलिश लोगों को मारा था, आउन का नेता था।
और ये जो अभी भी उनकी फाशिस्ट जो सिंबल्स है वो उसको बाहरी तरफ जो है उसका वो पूरी तरह से उसको दिखाते हैं कि हम उसके लीनिएज में हैं। तो ये कोई चोरी छिपी की बात नहीं है, सबको मालूम है। तो अज़ोव बटालियन Mariupol के कंट्रोल में था। उनका इरादा था कि यहाँ के सिविलियन पॉपुलेशन को निकलने नहीं दिया जाए, जाने नहीं दिया जाए, क्योंकि सिविलियन पॉपुलेशन भी इस वक्त donbass की सिंपथी में है, उसी रूस भाषा बोलने वाले हैं ज़्यादातर, और उनकी सिंपथीज donbass के तरफ है। तो इनको हम अब एक हिसाब से कैद रखें ताकि ये हमारे हॉस्टेज बन जाए, और रूस इसलिए बड़े पैमाने पे बमबारी नहीं कर पाएगी। तो रूस की भी इसीलिए Mariupol के अंदर जो उन्होंने घुसा, धीरे इतनी तेज़ी से नहीं घुस पाए जैसे और वो कर सकते थे, सब कुछ फ्लैट करके चले जाए, ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि वो सिविलियन पॉपुलेशन की ख्याल इनको भी रखना पड़ रहा था। तो धीरे धीरे गए, क्लियर किए, और करने के बाद अब जो है करीब करीब पूरा Mariupol पर कब्जा है उनका, सिर्फ एक जगह बचा है, वो करीब दो स्क्वायर किलोमीटर, दो ढाई स्क्वायर किलोमीटर एरिया एक स्टील प्लांट है जो Mariupol के ठीक बाहर है। बहुत बड़े बड़ा इलाका लेके one of the largest steel plant दुनिया की ये है। तो उसके अंदर कहते हैं कि न्यूक्लियर बंकर्स थे, मतलब न्यूक्लियर बम भी आएगा तो नीचे लोग रह सकते हैं, उसकी भी इंतज़ाम था, तो नीचे बंकर्स है। लगता है वहाँ पर दो ढाई हज़ार अभी भी आज़ोव बटालियन और यूक्रेन की कुछ फोर्सेस वहाँ अभी भी मौजूद है, और इसीलिए वहाँ पर एक अब रूस की ताकत वहाँ पर जा नहीं सकती, क्योंकि वहाँ पर अगर हाथ हाथों हाथ लड़ाई करना पड़े तो दोनों तरफ कैजुअलिटीज़ बहुत होंगे।
काफी नुकसान काफी होगा जान माल का,
तो इसी हाँ इसीलिए तो वो कह रहे हैं कि हम इसको अभी देखते हैं कैसे करेंगे, क्योंकि अभी उनके अंदर से जो खबर आई है, जो वो यूक्रेन को भेज भी रहे हैं कि we are running short of ammunition and food, food water ammunition सब को हमें कमी पड़ रहा है। तो इनका इरादा लगता ही है कि इसको घेर के रखें ताकि धीरे धीरे वो आत्म आत्मसमर्पण करें।
घेर कर वो सरेंडर के मूड में है,
काफ़ी वहाँ पर आत्मसमर्पण कर चुके हैं, ठीक है ना, और आत्मसमर्पण करने के बाद वो छानबीन करेंगे कौन किसका क्या रोल रहा। तो आज़ोव बटालियन के जो आ, क्या कहेंगे उनके लीडर्स है, उनको निकालने भी हेलीकॉप्टर से काफ़ी कोशिश किया, जिसमें इनके तीन हेलीकॉप्टर गिराए गए। इसके बाद उन्होंने उसको छोड़ दिया, उस उसको करने की कोशिश छोड़ दिया। तो ये लगता है कि आज़ोव बटालियन में साथ साथ NATO एडवाइज़र्स भी हो सकते हैं, जिसके वजह से एक डेस्परेशन था कि किसी तरह उनको निकाला जाए ताकि हम रंगे हाथ पकड़े ना जाए कि NATO एडवाइज़र्स भी इस पर शामिल है। क्योंकि जो कह रहे हैं ना कि दस हज़ार बाहरी सेनाएं भी आई हुई है वॉलंटियर के रूप में, लोगों का कहना है कि वॉलंटियर नहीं, ये तो इंटेलिजेंस फॉर जो एजेंसीज है ब्रिटेन की, अमेरिका की, फ्रांस की, इस सब उनके नाम पे, वॉलंटियर के नाम पे यहाँ आए हैं, पर एक्चुअली यही यूक्रेनियन फोर्स फोर्सेस को काफ़ी कंट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि जो आर्म्स आ रहा है वो भी NATO से आ रहा है, जो नए हथियार आ रहे हैं, वो यूक्रेनियन सेना उसको इस्तेमाल करना जानती नहीं है, तो उसके लिए भी इनकी ज़रूरत पड़ रही है।
यही ऑपरेट कर रहे हैं,
तो कह रहा है कि NATO फोर्सेस इस कोऑर्डिनेशन में पूरी तरह से जुड़ा हुआ है यूक्रेन की सरकारी सेनाओं के साथ, और बिना उसकी ये NATO आर्म्स इस्तेमाल भी नहीं हो सकती। NATO की जो कोऑर्डिनेशन है, जो वो कहते हैं वायरलेस से बात बताना, उनकी सर्वेलेंस जो हो रही है ऊपर से सैटेलाइट से उसके बारे में बताना, रूस की सेनाओं की मूवमेंट के बारे में बताना। कह रहे हैं कि इसमें एक तथाकथित वॉलंटियर फोर्स NATO को इंटेलिजेंस अगर समझे तो उनके पास जो चीज़ें हैं तो उसके ज़रिए ये कम्युनिकेशन यूक्रेन की सेनाओं के साथ एक कर रहे हैं, कहना है।
जी।
तो इन सब लेके लगता है कि कुछ सच्चाई तो ज़रूर है कि NATO के कुछ लोग इस वक्त यूक्रेन की आर्मी के साथ है, नहीं तो ये जो कोऑर्डिनेशन है NATO के साथ ये नहीं हो सकता।
लेकिन एक तरह से ये लगता है कि रूस का जो मुख्य निशाना था इस इलाके को अपने कब्जे में करना, उसमें तो बुनियादी तौर पर उसने सफलता हासिल कर ली है।
देखिए, ये पहले से ही साफ था कि यूक्रेन आर्मी को इंटरडिक्ट करके, उनको एक जगह पर स्टैटिक करके धीरे धीरे उनको ख़त्म करना इस रीजन में ये रूस का उद्देश्य है। कीव वगैरह इन जगहों पे उन्होंने घेरा था तो वहाँ से ट्रूप मूवमेंट इधर नहीं हो सकती। अभी भी वहाँ से ट्रूप मूवमेंट नहीं हो सकती क्योंकि जो स्ट्रेटेजिक चीज़ें हैं, रेल लाइंस, ब्रिजेस, ये वो इस आसानी से गिरा देंगे। रेल के ज़रिए आप सामान या लोग नहीं ला सकते, सेना नहीं ला सकते। तो एक हिसाब से यूक्रेन आर्मी को पहले उन्होंने स्टैटिक बना दिया, अब स्टैटिक बना दिया, हाँ, अब जो है उनको लाने की क्षमता यूक्रेन के पास नहीं है, क्योंकि रेल लाइन से लेकर ब्रिज के लेकर पेट्रोल के लेकर बिजली, सब चीज़ इस वक्त रूस उसको कब्जा करके उसको स्टॉप कर सकती है।
तमाम जगह घेरे डाल के उनको रोक दिया वहीं पर जहां पर वो थे।
तो वहाँ से बहुत ज़्यादा नहीं पहुँच सकती। वेस्टर्न यूक्रेन तक NATO की सामान पहुँच सकती है, पर ईस्टर्न यूक्रेन में उनको लाना इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि जिस तरह से सामरिक कंट्रोल इस वक्त रूस के हाथ में है।
एक आखिरी चीज मैं आपसे जानना चाहूंगी कि इस समय अमेरिका, NATO और बाकी जो देश हैं वो जिस तरह से निगोशिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह से बात कर रहे हैं, भारत से भी लंबी वार्ता हुई अमेरिकी राष्ट्रपति की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, ये जो सीन है, उनकी बैठक लगातार चल रही है आपस में भी, और रूस के बारे में उनकी रणनीति में उन्नीस बीस होता दिखाई दे रहा है। लगातार एक नई स्ट्रैटेजी में लोग बता रहे हैं कि नई स्ट्रैटेजी में भी वो लोग उतर रहे हैं। ये अमेरिका की रणनीति और NATO की रणनीति क्या दिखाई दे रही है?
देखिए, ये तो साफ है कि वो यूक्रेन का आखिरी सोल्जर को रूस के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए तैयार है। Fight Russia till the last Ukrainian, ये उनको इरादा है।
जी, जो हम बोलते आए हैं, हाँ जी।
आ, ये भी देखेंगे, ज़ेलेंस्की ने बोला था हम पीस टॉक्स करके कुछ चीज़ें कमिट करने के लिए तैयार है। इसके बाद ज़ेलेंस्की उसकी बात करना बंद कर दिए। इस सब एट्रॉसिटीज़ की बात कर रहे हैं जिसका अभी भी इतने बड़े जंग अगर हुआ, कुछ ज़रूर सिविलियंस मरे मरे होंगे और मर सकते हैं, इस पर कोई दो राय नहीं है। और ये एट्रॉसिटीज़ की बात करें तो चौदह हज़ार यूक्रेनियन सिटीज़न जो ईस्टर्न यूक्रेन में है वो भी यूक्रेन फोर्सेस के हाथ में मरे गए मरे हैं। तो ये बातें अगर जंग में जो होती है उसको छोड़ दे तो ये हम साफ देख सकते हैं ज़ेलेंस्की जो कमिट किए थे जो बातचीत में कि हम शांति की तरफ जा सकते हैं, यूक्रेन को न्यूट्रल कर लेंगे, यूरोपियन यूनियन ज्वाइन कर सकते हैं, रूस ने कहा था ये कर सकते हैं आप, और क्रीमिया वगैरह जगहों की बहस हम नहीं करेंगे, ये बात दोहराना बंद कर दिया।
वो पूरी तरह से खत्म हो गया वो।
फिर फिर वही बात कर रहे हैं कि हमें अस्त्र दीजिए और अस्त्र दीजिए और अस्त्र दीजिए, और चाहिए कहे कि आप नो फ्लाई जोन कायम करने की कोशिश करें। ये NATO अगर करने का कोशिश भी करेगा तो तृतीय विश्व युद्ध की ओर बढ़ेगा। तो पर ये जो बातें हैं NATO लगातार बोले जा रहे हैं हम अस्त्र दे रहे हैं, इसका इरादा साफ है कि न्यूट्रे यूक्रेन की लड़ाई जितने दिन तक तो चला सकते हैं तब उनको लगता है कि russia को, को एक कोने में करना, आइसोलेट करने में शायद हम ज़्यादा सफल होंगे और प्रेशर देंगे दूसरे मुल्कों पर कि वो रूस के खिलाफ हो।
अपना स्टैंड लें।
हाँ, पर वो होने वाला नहीं है, क्योंकि दूसरी चीज़ आप देखिए ना, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, हमारे यहाँ भी इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, दुनिया में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, स्टैग्नेशन है, क्योंकि सामग्री नहीं आ रही है, जो हमें आवश्यक चीज़ें हैं वो नहीं आ रही है। हमारे यहाँ फर्टिलाइज़र की कमी पड़ेगी पड़ रही है इस वक्त। अगर आप देखें फर्टिलाइज़र दुनिया में सबसे बड़ा उत्पादन होता है बेलारूस, रूस और यूक्रेन में। अगर यहाँ बंद हो गया तो सोच लीजिए कि दुनिया में अगर सैंक्शंस लगा दिया बेलारूस रूस पे, वहाँ से भी नहीं आएगा। तो
तो बड़े पैमाने पे इसका संकट रहेगा।
आप देख ही सकते हैं कि फर्टिलाइज़र ना मिलने, बंद करने से श्रीलंका में वहाँ वहाँ पर खाद्य उत्पादन जो है आधा हो गया।
श्रीलंका में हाल खराब हुआ।
तो ये जो है खतरनाक है। ऑलरेडी फूड प्राइसेस हमारे यहाँ बढ़ रहा है, दुनिया में बढ़ रहा है, और अफ्रीका, अरब दुनिया में बहुत बड़ा एक भयानक अकाल पड़ने की इसलिए संभावना है। तो हर तरफ से तेल के दाम बढ़े जा रहा है, फिर बढ़ना शुरू हो गया, कुछ दिन कम थोड़ा कंट्रोल में था, फिर बढ़ना शुरू हो गया। तो ये जो है उनकी एक लूजिंग गेम है। रूस को जितना भी कोशिश करे एक कोने में करने के लिए, प्रॉब्लम जो है रूस की इन चीज़ों के बिना दुनिया का ट्रेड नहीं चलेगा और दुनिया एक बहुत बड़ा स्टैगफ्लेशन के रास्ते पे जाएगा और भूखमरी के रास्ते पे जाएगा और ऊर्जा नहीं मिलेगा। तो इसको देखते हुए तेल और कोयला दोनों रूस से आता है बड़े पैमाने पे, तो इसको देखते हुए मैं नहीं समझता हूँ कि यूरोपियन यूनियन और अमेरिका का ये जो कोशिश है NATO और रूस के बीच में जो जंग छेड़ा है उन्होंने यूक्रेन में, इससे वो जाके दुनिया में उनका अपना कब्जा कर लेंगे और रूस और चीन को एक एक एकदम कोने में कर देंगे। ये सफल नहीं होने को दिखता है मुझे, जहाँ तक दुनिया की इस वक्त हम चीज़ें देख रहे हैं जो दिखाई दे रहा है।
जो दिखाई दे रहा है। जी।
तो जंग यूक्रेन में सिर्फ नहीं है, दुनिया में जंग हो रही है, आर्थिक जंग हो रही है, इंफॉर्मेशन वॉर हो रहा है, उस पर नज़र रखिए, सिर्फ जंग पे नहीं। तो ये तीन जो क्षेत्र में लड़ाई हो रही है, इंफॉर्मेशन पे, इकोनॉमी फाइनेंस के तौर पे और जो है ज़मीन पे यूक्रेन में, तीनों जंग जो है NATO और रूस के बीच में है।
जी।
और इसको देखते हुए हमें एक पूरी पिक्चर इस पे देखना पड़ेगा दुनिया में हो क्या रहा है।
हो क्या रहा है और आगे किस तरफ बढ़ा जा सकता है। और मुझे लगता है कि आप ही की तरह सभी को चिंता ये है कि जो शांति वार्ता चलने की कोशिश थी, कोशिश ये हो रही थी कि युद्ध ख़त्म हो और एक हल निकले, उस दिशा में बहुत कम कदम है। और इस बीच जिस तरह से जो तनाव और संकट पूरी दुनिया जिसकी गिरफ्त में आ रही है, शायद उसके बारे में चिंतित होना बेहद ज़रूरी है, वरना भुखमरी, महंगाई से पूरी दुनिया और दुनिया की एक बड़ी आबादी त्रस्त होने के कगार पर पहुंच जाएगी। शुक्रिया।